नमस्कार, स्वागत है आप सभी का स्वदेश आवर में। मैं हूं आपके साथ कविता थपलियाल।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सौमित्र बुधकर। अगला एक घंटा पूरी तरह से पैक्ड है आपके लिए। हम मार्केट की, कॉर्पोरेट जगत की और पॉलिटिक्स से जुड़ी हुई सभी खबरें लेकर आएंगे, लेकिन शुरुआत करेंगे शो की आज की बिग स्टोरी से।
पिछले कुछ महीनों में कोविड के मामले कम होने से जिंदगी पटरी पर लौट रही है। इस बीच साउथ अफ्रीका से निकले वायरस के नए वेरिएंट की खबर ने बेचैनी बढ़ा दी है।
बिल्कुल, लोगों के मन में ये सवाल उठ रहे हैं कि क्या फिर से कोविड की दूसरी लहर जैसे हालात बन सकते हैं। देखिए ये खास रिपोर्ट।
भारत में कोविड के मामलों में लगातार आ रही कमी के बीच एक नए वेरिएंट की खबर ने हड़कंप मचा दिया है। नए वेरिएंट का नाम B one dot one dot five two nine बताया गया है और ये भारत में तबाही मचा चुके डेल्टा वेरिएंट से भी ज्यादा खतरनाक बताया जा रहा है। दरअसल दक्षिण अफ्रीका में कोरोना के मामलों में एकाएक तेजी आने के बाद जीनोम सीक्वेंसिंग से नए वेरिएंट का पता चला। इसकी शुरुआत प्रिटोरिया शहर से हुई, जिसके बाद आसपास के इलाकों में भी कहर बरपाया। जीनोम सीक्वेंसिंग में इसके छह मामलों की पुष्टि हो चुकी है। दक्षिण अफ्रीका के साथ साथ इसके बोत्सवाना में तीन केस और हांगकांग में एक केस होने की पुष्टि हो चुकी है। दरअसल पिछले दो हफ्तों में दक्षिण अफ्रीका में कोविड के मामलों में बेतहाशा इजाफा हुआ है। यहां 23 नवंबर को एक दिन में 18,526 मरीज मिले। दो हफ्ते पहले तक देश में रोजाना औसतन दो सौ तिरासी केस आ रहे थे, जबकि नए वेरिएंट के आने के बाद अब दक्षिण अफ्रीका में रोजाना औसतन 3,655 कोरोना मरीज सामने आ रहे हैं। दक्षिण अफ्रीका से आई अभी तक की जानकारी के मुताबिक नया variant B one dot one dot five two nine Covid का अब तक का सबसे खतरनाक वेरिएंट हो सकता है। दावा किया जा रहा है कि ये दुनिया भर में तबाही मचाने वाले डेल्टा वेरिएंट से भी ज्यादा संक्रामक है। इसकी वजह से कोविड इन्फेक्शन काफी तेजी से फैलता है। इसके 32 म्यूटेंट्स हैं जो एक समूह के तौर पर जमा होते हैं। दावा यह भी है कि वैक्सीन की इम्यूनिटी भी इस वेरिएंट से नहीं लड़ सकती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO भी नए वेरिएंट को लेकर सतर्क हो गया है। WHO के मुताबिक इस वेरिएंट का आकलन करने और वैक्सीन लगवा चुके लोगों पर असर को जांचने में कुछ हफ्ते का वक्त लगेगा।
Some of the recent media reports about this B one one five two nine. So this is a variant that has been detected and reported to us from our colleagues in South Africa. There are fewer than a hundred full genome sequences that are available. We don't know very much about this yet. What we do know is that this variant has a large number of mutations. And the concern is that when you have so many mutations, it can have an impact on how the virus behaves. So right now, researchers are getting together to understand where these mutations are and what that potentially may mean for our diagnostics, our therapeutics, and our vaccines.
Corona की दूसरी लहर का तांडव झेल चुके भारत में इस खबर के बाद स्वास्थ्य विभाग सतर्क हो गया है। हालांकि देश में अभी तक इसका कोई मामला नहीं आया है, लेकिन केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने गुरुवार को सभी राज्यों को चेतावनी जारी कर दी। वहीं दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना और हांगकांग से आने वाले यात्रियों को रिस्क कैटेगरी में डालते हुए इन देशों से आने वाले लोगों की सघन जांच के आदेश दिए हैं। यही नहीं, इनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग भी सुनिश्चित करने को कहा है।
वहीं डॉक्टरों का कहना है कि फिलहाल भारत को नए वेरिएंट से घबराने की जरूरत नहीं है। हालाँकि कोविड प्रोटोकॉल के तहत आने वाली सावधानी बरतना जरूरी है।
कोविड वायरस भी म्यूटेट कर रहा है और कोविड वैक्सीन भी चेंज करेगा। मुझे लगता नहीं है ये कोई डिफिकल्ट है। यदि 8-10 महीने में आप ब्रांड न्यू वैक्सीन, नए तरीके के वैक्सीन, नए वैक्सीन बना सकते हैं, तो वही जेनेटिक म्यूटेशन चेंज करने को कोई ज्यादा टाइम नहीं लग सकता है। प्रॉब्लम क्या है कि आप यूरोप देखिए, अभी पैंसठ प्रतिशत लोग को डबल वैक्सीनेशन हो गया था, फिर भी केसेस बढ़ रहे हैं।
जाहिर है अभी भारत में नए वेरिएंट से घबराने जैसे हालात नहीं हैं। हालाँकि पिछले कुछ दिनों में सार्वजनिक स्थानों पर जो लापरवाही दिख रही है उसे सुधारना जरूरी है। वहीं कोविड से बचने के लिए दो गज की दूरी और मास्क का इस्तेमाल करते रहना जरूरी है। ET now Swadesh.
तो कोविड वायरस के नए वेरिएंट ने दुनिया भर में खलबली मचा दी है और भारत सरकार कोई भी लापरवाही बरतने के मूड में नहीं दिखाई दे रही है। केंद्र सरकार की ओर से सभी राज्यों से हाई अलर्ट पर रहने को कह दिया गया है।
बिल्कुल, और इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स पर जो आने वाले यात्री हैं उनकी टेस्टिंग को लेकर काफ़ी सख्ती बढ़ा दी गई है। और क्या एहतियाती कदम उठाए जा रहे हैं, पूरी खबर लेकर जुड़ रहे हैं हमारे संवाददाता समीर दीक्षित।
जी बिल्कुल, जो कोविड वायरस का नया वेरिएंट इस वक्त दुनिया के अलग-अलग मुल्क में पाया गया है, जो तमाम मामले सामने आए हैं, उससे देख करके भारत सरकार इस वक्त चिंता में है, अलर्ट मोड पर है। सभी राज्यों को साफ तौर पे कह दिया गया है कि हांगकांग, दक्षिण अफ्रीका या बोत्सवाना से कोई भी हवाई यात्री भारत आता है या इन मुल्क से होता हुआ भारत आता है तो उसकी पूरी डिटेल्ड स्क्रीनिंग होगी, टेस्टिंग होगी और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग भी होगी। यानी कि अगर वो जिस जिसके संपर्क में आया है उनका भी पूरा ब्यौरा यहां पर भारत में आने के बाद देना होगा। लेकिन इससे एक कदम आगे जाते हुए सूत्र ये बता रहे हैं कि केंद्र सरकार ने, स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों से इस बात की अपील करी है कि जो वैक्सीनेशन का दायरा है और जो गति है इसको और तेजी से बढ़ाया जाए और एहतियातन ये किया जाना बहुत जरूरी है। सरकार ने साफ तौर पे कहा है कि वैक्सीनेशन अगर ठोस इलाज नहीं है तो एक बेहतर सुरक्षा कवच जरूर है। ऐसे में जो अभी के आंकड़े हैं वैक्सीनेशन के वो जरूर उत्साहजनक है, लेकिन इनको और तेजी से बढ़ाया जाना चाहिए ताकि कहीं पर भी चूक या लापरवाही नहीं हो। और दूसरी बड़ी बात यह है कि आप देखें कि जैसे जैसे ये नए वेरिएंट के मामले दुनिया के अलग-अलग मुल्क में सामने आ रहे हैं तो कई देशों ने एहतियातन दक्षिण अफ्रीका या इन मुल्कों से जो फ्लाइट सेवाएं हैं उस पर रोक लगा दी है और वैसा ही कुछ भारत भी कर सकता है। इस पे पक्के तौर पे तो अभी नहीं कहा जा रहा क्योंकि एक अहम बैठक होने जा रही है जिसमें सिविल एविएशन मंत्रालय के तमाम लोग शामिल होंगे जो एविएशन के स्टेक होल्डर हैं, यानी कि एयरलाइंस के प्रतिनिधि, एयरपोर्ट के प्रतिनिधि, सिक्योरिटी एजेंसी वगैरह, ये सभी लोग शामिल होंगे। माना यह जा रहा है कि सरकार दो कदमों पर विचार कर रही है, या तो टेम्परेरी फ्लाइट बैन एक विकल्प हो सकता है, यह कड़ा कदम होगा, या फिर अगर जो इन अफेक्टेड कंट्रीज से कोई भारत आता है तो उनका चौदह दिन का कंपलसरी क्वारंटीन किया जाना चाहिए। तो इस तरीके के जो ठोस या सख्त कदम हो सकते हैं जो उस पर सरकार विचार कर रही है और इस पर एक औपचारिक फैसला मीटिंग के बाद लिया जा सकता है। अभी सरकार इस वक्त एहतियातन सारे कदम उठा रही है और देख रही है कि WHO का क्या रुख रहता है ताकि भारत सरकार के कदम भी उसके साथ तालमेल बिठा सके। जी।
दक्षिण अफ्रीका में कोविड के नए वेरिएंट और यूरोप में तेजी से बढ़ते कोरोना के मामले को देखते हुए सरकार इन देशों के लिए इंटरनेशनल उड़ानों पर प्रतिबंध जारी रखेगी। वहीं सूत्रों के हवाले से मिल रही खबर के मुताबिक सरकार दूसरे देशों के लिए अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें नियमित तौर पर जल्द शुरू कर सकती है। सूत्रों के मुताबिक सरकार 15 दिसंबर से इसकी अनुमति दे सकती है।
लेकिन 14 देशों के लिए उड़ानों पर प्रतिबंध जारी रहेगा, जहां कोरोना वायरस का संक्रमण अभी भी फैला हुआ है। इन देशों में UK, France, Germany, Netherlands, Finland, दक्षिण अफ्रीका, ब्राजील, चीन, मॉरिशस, न्यूजीलैंड और सिंगापुर शामिल हैं।
चलिए बात करते हैं शेयर बाजार में आज हुए कारोबार की, जहां पर कोरोना के नए वेरिएंट ने पूरी दुनिया के बाजारों में हड़कंप मचा दिया। भारत भी इससे अछूता नहीं रहा। वीकली एक्सपायरी के दिन आज बाजार में जबरदस्त गिरावट हमने देखी। निफ्टी 550 अंकों से ज्यादा टूटा और ये जो है 17,000 के नीचे भी फिसल गया और सेंसेक्स में भी हमने जो है 1700 अंकों की गिरावट देखी और इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो 12 अप्रैल 2021 के बाद की ये सबसे बड़ी गिरावट रही है। लेकिन चलिए बाजार में आज ओवरऑल कारोबार कैसा हुआ है समझा रही है हमारी सहयोगी पूजा त्रिपाठी।
जी, आज था बाजार के लिए ब्लैक फ्राइडे का दिन और कोरोना कोरोना के जिस तरह से खबरें आ रही हैं, जिस तरह से बढ़ती हुई चिंताएं हैं, उसका बाजार पर आज काफ़ी ज़्यादा असर दिखा। अगर दिसंबर सीरीज़ की बात करें तो शुरुआत बहुत ही निराशाजनक रही है। निफ्टी में 500 अंकों से ज़्यादा की गिरावट, सेंसेक्स में करीब 1700 अंकों की गिरावट देखी गई। वहीं बैंक निफ्टी भी करीब 1300 अंक टूटा और अगर इंट्राडे में ही बात करेंगे तो सेंसेक्स ने 1700 का जो वो लेवल था वो भी तोड़ दिया था। आज ऑटो और मेटल इंडेक्स में 4 से 6 परसेंट की कमजोरी थी और इसके अलावा रियल्टी इंडेक्स में भी हमने देखा कि करीब 6 से साढ़े छः परसेंट की कमजोरी देखने को मिली है। लेकिन उसके दूसरी तरफ फार्मा और हेल्थ केयर शेयरों में आज अच्छी मजबूती देखने को मिल रही थी। अगर ओवरऑल बात करें तो ये जो बिकवाली आई थी इसमें निवेशकों के करीब 7 लाख करोड़ रुपए उड़ भी चुके। तो आ, काफ़ी कमज़ोर बाजार था ये, लेकिन एक बार चढ़ने वाले शेयरों की बात करें तो आज Cipla, doctor Reddy's, Divi's lab, Nestle, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स थे, फार्मा स्पेस में ही थे ज़्यादातर स्टॉक्स, वहां पर आज शानदार तेजी देखने को मिली, क्योंकि जो कोरोना की खबरें निकल कर आ रही हैं अब उससे अमूमन देखा जाता है कि फार्मा कंपनियों को और हेल्थ केयर कंपनियों को काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलता है, तो आज यहाँ पर अच्छी मजबूती देखने को मिली। लूजर्स की अगर बात करें तो JSW Steels, Hindalco, Tata Motors और इंडसइंड बैंक आज यहाँ पर मजबूती थी। ऑटो स्पेस में आज टाटा मोटर्स के अलावा Ashok Leyland, Maruti, Bosch, M&M सभी दिग्गज स्टॉक्स आज कमजोरी के साथ कारोबार कर रहे थे। रियल्टी में भी वो जो कमजोरी का दौर था वो आज भी कंटिन्यू रहा और DLF, Godrej properties, Indiabulls real estate, Mahindra life space यहाँ पर आज काफ़ी ज़्यादा कमजोरी देखने को मिली। और मेटल्स में भी आज काफ़ी ज़्यादा दबाव बना है बाजार पर, इसमें Jindal stainless, SAIL, Tata steel, NMDC यहाँ पर आज काफ़ी ज़्यादा कमजोरी देखने को मिली। लेकिन आज फार्मा शेयर बाजार के उलट ही कारोबार कर रहे थे। सिप्ला की हमने बात की, लेकिन इसके अलावा जो छोटे मझोले काउंटर्स थे वहाँ पर भी आज अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। इसमें आज कैडिला में भी तेज़ी थी, ल्यूपिन, औरोबिंदो फार्मा और इसके अलावा बायोकॉन भी हरे निशान में मजबूती के साथ आज ये सभी शेयर कारोबार कर रहे थे।
निवेश गुरु जिम रॉजर्स का कहना है कि अभी कमोडिटीज, खासतौर पर एग्री कमोडिटीज में तेजी बाकी है। सोना और चांदी खरीदने का ये अभी अच्छा मौका है।
Yes, I mean, whether you're in India or America or anywhere, it's been an exciting year. Uh, markets everywhere have been going up and down a lot. You mentioned Bitcoin and cryptocurrencies. That's been a phenomenal th- movement for people who were involved either way. I have no involvement with cryptocurrencies, but I am involved with commodities. I own a, a lot of commodities, but I own a lot of things. I just want to say one thing quickly. Uh, I have not sold anything this year, and I have not sold anything short. I don't think this has ended yet.
दूसरी ओर बाजार में गिरावट पर आईएफएल सिक्योरिटीज के डायरेक्टर संजीव भसीन ने कहा है कि बाजार में निवेश का यही मौका है। उन्होंने अपने पसंदीदा शेयर भी बताए।
ग्लोबल क्यूज खराब है, लेकिन यहाँ मैं ये कहूंगा कि इंडिया को देखिए ना, 120 करोड़ की आबादी को वैक्सीनेशन लग गया, हमारी काउंट हम है तो हम अपने आप को तो कभी शाबाशी नहीं देंगे, क्योंकि हम कहेंगे यूएस यूरोप में जो हो रहा है। और, और ये एक तात्पर्य है कि शेयर बाजार is always a case of greed and fear. अब अगर आप अठारह छह सौ पे सब बुलिश थे तो सत्रह एक सौ पे आप क्यों मायूस हैं? यही मौका है और दो चार दिन की घबराहट है, सोमवार से बाजार मेरे हिसाब से घूम जाना चाहिए। आज हर हालत में बॉटम बनेगा और यही मौका आपको लेने का है, क्योंकि there is going to be more money printing, there is going to be less, माने oil is going to fall. तो इसका मतलब as a catalyst banks are in the best space ever. तो यही मौका है जो आप चुनिंदा शेयर जो वेट कर रहे थे लेने का, अब आप put your money where your mouth is.
इधर अफ्रीकी देशों में कोरोना के नए वेरिएंट की टेंशन से बाजार आज बुरी तरह गिर गए। एविएशन से लेकर टूर एंड ट्रैवल सेक्टर्स पर भारी दबाव दिखा, लेकिन इस गिरावट के बीच कहां मौके बने हैं, पूरी डिटेल्स के साथ हमारे साथ जुड़ रहे हैं डिम्पी कालरा।
आज मार्केट के अंदर जो नुकसान हुआ वो सीधा सीधा कोविड से जुड़े हुए शेयर्स ही थे, या तो फ़ायदे वाले या तो कोविड से नुकसान वाले। मैं सूची पूरी आपके सामने रखता चलता हूँ, आप देखते चलिएगा। पहला, कोविड के फैलने का सबसे बड़ा कारण हो सकता है कि अगर एक आदमी दूसरी जगह पर जाए और एविएशन वो बड़ा एक मीडियम हो सकता है ट्रांसपोर्ट का, इसलिए आज एविएशन के शेयर का टूटना स्वाभाविक था। आप सभी शेयर देख पा रहे हैं पाँच परसेंट से लेकर दस दस परसेंट तक टूटे। सबसे ज़्यादा इंटरग्लोब एविएशन और स्पाइस जेट जिनके इंटरनेशनल रूट भी हैं, ये शेयर आज टूट गए। और हो सकता है सरकार आने वाले दिनों में कुछ फ्लाइट्स पर प्रतिबंध भी लगा दे आने और जाने के लिए, इसलिए सबसे ज़्यादा डर आज इन्हीं शेयर्स को लगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, फ़ायदा किसको मिल सकता है? फ़ायदा मिल रहा हो ऑक्सीजन वाली कंपनीज को। हालांकि पिछली बार की लर्निंग हमारे पास है, होर्डिंग वगैरह तो नहीं होगी, ना ही देश के अंदर ऑक्सीजन की कमी होगी, लेकिन फिर भी प्राइमा फेसी लिंडे इंडिया जो कि गैस सप्लाई करती है, एवरेस्ट कांटो जो कि ऑक्सीजन के सिलेंडर बनाती है, इन सभी शेयर्स के अंदर आज तेजी आई है। मॉरपेन लैब जो कि थर्मामीटर ऑक्सीमीटर के काम के अंदर है, ये आज शेयर दो से ढाई परसेंट चले हैं। इसके अलावा अगर मरीजों की संख्या बढ़ती है तो खासकर फिर हॉस्पिटल का बिजनेस फिर से तेज़ी से बढ़ेगा, इसलिए अपोलो हॉस्पिटल, फोर्टिस, मैक्स, ये कुछ एक हॉस्पिटल शेयर चले हैं। इसके अलावा एक और चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है वो होती है टेस्टिंग। अगर आपको थोड़ा डर भी है कि कोविड आ सकता है या फिर कोविड के केसेस भारत में भी बढ़ते हैं, तो टेस्टिंग के प्रोसेस को बढ़ा सकती है। ये सरकार भी बढ़ा सकती है कि आप टेस्टिंग के प्रोसेस को बढ़ाएं। इसलिए टेस्टिंग वाले जो शेयर हैं उसमें थायरोकेयर, मेट्रोपोलिस और डॉक्टर लाल पैथलैब जैसे शेयर्स हैं, ये चल सकते हैं। डॉक्टर लाल पैथलैब का यह है कि इसके सबसे ज़्यादा ब्रांचेज हैं, टायर टू टायर थ्री में है, इसलिए सबसे ज़्यादा बढ़ने वाला शेयर बना है। थायरोकेयर प्रॉपरली इसके अंदर नहीं है, बट फिर भी ये भी एक देश की बड़ी टेस्टिंग कंपनी है। फार्मास्यूटिकल कंपनी सिप्ला की सबसे ज़्यादा दवाई है। आपको ध्यान होगा कोविड वैक्सीन में रेमडेसिविर आप बार बार सुनते थे, ये सिप्ला की ही थी। स्पुतनिक का जिसका इंजेक्शन लगा वो डॉक्टर रेड्डीज बनाता है भारत में। तो ये आज सारे शेयर फिर से एक्टिव हो गए हैं और इन सभी के अंदर आज हमने देखा तेजी बनते हुए दिखे। डिविस लैब भी जो पैरासीटामोल नाम का एक सब्सटेंस है, केमिकल जिससे कि क्रोसिन या और टैबलेट्स बनती है, वो डिविस लैब के पास भी है। इसके अलावा फाइजर, एस्ट्राजेनेका जैसे दो बड़े ब्रांड जो इंटरनेशनल ब्रांड हैं वो भी भारत में लिस्टेड हैं, तो इन दोनों के अंदर भी आज हमको तीन तीन चार चार परसेंट तक की तेजी आती है। देखिए अगर कोविड के मामले थोड़े भी बढ़ते हैं तो सबसे पहला एक और काम सरकार कर सकती है, वह मल्टीप्लेक्स में जाना, आपका मूवी देखना बंद कर सकती है। इसलिए पीवीआर, आईनॉक्स, लेजर जैसे शेयर आज दस दस परसेंट टूटे हैं। ये आज की दिक्कत वाले शेयर्स थे। टूर एंड ट्रैवल वाले बिजनेस बहुत तेजी से बढ़ा। ये डर अगर दक्षिण अफ्रीका से भारत तक भी पहुंचा तो ये टूर एंड ट्रैवल वाले शेयर्स भी टूट सकते हैं। इसमें डेल्टा कॉर्प जो कि कैसीनो चलाती है, इसके अलावा लेमन ट्री, महिंद्रा हॉलीडे जो कि रिजॉर्ट्स के अंदर है, इन सब के अंदर आप गिरावट देख पा रहे होंगे आठ आठ परसेंट तक की है। होटल्स के शेयर भी अछूते नहीं थे। हो सकता है कि इंटरनेशनल टूरिस्ट भी कम आए भारत के अंदर और भारत के लोग भी कम निकले, तो इसलिए इंडियन होटल, ई एच और चैलेट होटल जैसे शेयर्स भी टूटे हैं। एक और अनुया इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताते हुए चलता वो है लिकर के स्टॉक्स में भी थोड़ी कमी हो सकती है, लोग अपने सेहत के प्रति ज़्यादा जागरूक हो जाएंगे, तो इसलिए U B L, U S L के अंदर भी आप देखेंगे आज आपको दबाव दिख रहा है चार चार पाँच पाँच परसेंट तक का।
दूसरी ओर मार्केट में चल रही उठापटक का नतीजा भारत के दो दिग्गज उद्योगपतियों रिलायंस ग्रुप के मुकेश अंबानी और अदानी ग्रुप के गौतम अदानी के नेटवर्थ पर भी पड़ा है। बुधवार से लेकर शुक्रवार तक अंबानी और अदानी की नेटवर्थ में क्या बदलाव आया, तमाम डिटेल्स दे रहे हैं हमारे सहयोगी जयेश खिलनानी।
इस हफ्ते की मार्केट वॉलेटिलिटी को देखकर काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिला हमको एशिया के दो रिचेस्ट लोगों में, जो कि मुकेश अंबानी और गौतम अदानी है। इन दोनों के स्टॉक प्राइस मूवमेंट्स के हिसाब से दोनों की नेटवर्थ जो है वो काफ़ी करीब आ गई थी, जो हमने ब्लूमबर्ग से रिपोर्ट की थी। वेडनेसडे को दोनों के नेटवर्थ जो है वो उनका फासला एक बिलियन डॉलर से भी कम का था। पर थर्सडे को हमने देखा कि रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर में काफ़ी बड़ा उछाल देखने को मिला था, पाँच से छः परसेंट का अपमूव आया था और उसके चलते लास्ट दो दिनों में जो थर्सडे और फ्राइडे को रिलायंस इंडस्ट्रीज का मार्केट कैप दो से ढाई परसेंट ऊपर गया था, जबकि अदानी ग्रुप का मार्केट कैपिटलाइजेशन लास्ट थर्सडे और फ्राइडे को जो है दो परसेंट से नीचे आया था। पर हमको पूरे हफ्ते की बात करें तो अब भी मुकेश अंबानी एशिया और इंडिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन है। पर यह बहुत इंटरेस्टिंग होगा कि साल कैसे एंड होता है, क्योंकि बेटर पार्ट ऑफ 2021 में जो है मुकेश अंबानी ही एशिया और इंडिया के रिचेस्ट पर्सन रहे हैं।
रिजर्व बैंक ने निजी बैंकों के प्रमोटर्स को बड़ी राहत दी है। प्रमोटर होल्डिंग पांच साल तक सीलिंग नहीं होगी और साथ ही वोटिंग राइट्स को भी पंद्रह परसेंट से बढ़ाकर छब्बीस परसेंट कर दिया गया है। इस खबर पर और जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी अंकुर मिश्रा।
जी हाँ, जो इंटरनल वर्किंग ग्रुप था वो आरबीआई ने इसलिए बनाया था कि जो प्राइवेट बैंक्स की ओनरशिप है उस पर थोड़ी क्लैरिटी मिल सके। आपको याद होगा कोटक महिंद्रा बैंक का केस हुआ था उदय कोटक जी के लिए, जहां पे मामला कोर्ट तक चला गया था कि किस तरीके से ओनरशिप 15 साल में रिड्यूस करके 15% करनी है। अभी जो इंटरनल वर्किंग ग्रुप ने अपने 33 रिकमेंडेशन दिए थे, जिसमें से 21 आरबीआई ने मान लिए हैं, कुछ मॉडिफिकेशंस हैं और बाकी पर अभी विचार चल रहा है। जो रिकमेंडेशन माने हैं उनमें से एक ये है कि जो इनिशियल लॉक इन है वो 40% तक फर्स्ट 5 इयर्स में कंटिन्यू रहेगा और उसके अलावा कोई प्रमोटर्स पे कोई कैप को फिक्स करने की ज़रूरत नहीं है।
आ, साथ ही साथ एक जो बड़ा प्रॉब्लम था वो था कि प्रमोटर की स्टेक कितनी हो पाँच साल में और फिर पंद्रह साल में। आ, तो यहाँ पे आरबीआई कहता है कि पंद्रह साल में जो स्टेक है वो करंट लेवल है फिलहाल पंद्रह परसेंट, उसको बढ़ाकर 26 परसेंट कर दिया है। अब उनका क्या होगा जिन्होंने ऑलरेडी रिड्यूस किया है, for example Kotak Mahindra bank, तो इसमें आरबीआई ने साफ साफ कहा है कि इसका मतलब ये नहीं है कि जिन्होंने कम कर दिया है वो 26 परसेंट तक कर नहीं सकते, मतलब वो विंडो खुली हुई है। तो ये क्लैरिटी आरबीआई की तरफ से आ गई है कि जिन भी प्रमोटर्स ने, प्राइवेट बैंक ने अपना स्टेक 26 परसेंट से नीचे भी कर लिया है तो वो 26 परसेंट यूनिफॉर्म कर, आ, करने की कोशिश कर सकते हैं। हालांकि ये प्रमोटर की मर्जी होगी कि वो उससे भी कम अगर रखना चाहते हैं अपना स्टेक तो रख सकते हैं। अब अगर किसी को नया बैंक खोलना है तो यहाँ पे आ, जो रिकमेंडेशन है वो ये है कि जो इनिशियल कैपिटल पहले 500 करोड़ होता था, अभी वो 1000 करोड़ रुपए कर दिया गया है। साथ ही साथ जो नॉन प्रमोटर शेयर होल्डिंग है वहां पे जो रिकमेंडेशन आई थी वो ये थी कि वो 15 परसेंट पे कैप कर दिया जाए। अब यहाँ पे थोड़ा सा मॉडिफिकेशन हुआ है कि जो अगर इंडिविजुअल है तो नेचुरल पर्सन है उस पर टेन पर टेन परसेंट का कैप रहेगा, लेकिन अगर कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है तो वहां पर कैप बढ़कर फिफ्टीन परसेंट। और साथ ही साथ एनबीएफसीज अगर बैंक बनना चाहें तो वहां पर क्या रिकमेंडेशन है, तो वो जो पहले की रिकमेंडेशन है उनको कंटिन्यू किया है, माने दस साल में एनबीएफसी बैंक बन सकता है और जो स्मॉल फाइनेंस बैंक है वो पाँच साल में। साथ ही साथ एक रिकमेंडेशन ये आई थी कि जो पेमेंट बैंक है अगर वो स्मॉल फाइनेंस बैंक बनना चाहें तो वो क्या तीन साल में बन सकते हैं, वहाँ पे मॉडिफिकेशन किया गया है और बोला गया है कि पाँच साल में वो स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
चलिए अब बारी आती है हमारी खास पेशकश निवेश की एबीसीडी की, जहां पर हम आपको आज मिला रहे हैं एक ऐसे खास शख्स से जो आपको निवेश की बारीकियां तो समझाएंगे ही, साथ ही साथ शेयर बाजार में आपको किस तरह से निवेश करना चाहिए अपने अनुभव के द्वारा आपको बताएंगे। तो आपको मिलाते हैं आज सुंदरम म्यूचुअल फंड के एमडी और सीईओ सुनील सुब्रमण्यम से। आज की इस खास पेशकश में मेरे साथ हैं सुंदरम एएमसी के एमडी सुनील सुब्रमण्यम। स्वागत है आपका सुनील जी हमारी इस खास पेशकश में। शुरुआत करना चाहूंगी एक बहुत ही निजी सवाल के साथ जो कि मेरे ख्याल से दर्शकों के लिए एक बहुत बड़ी सीख भी हो सकता है। आपकी खुद की निवेश की पर्सनल जर्नी की शुरुआत कब से हुई, ये बताएं हमें।
जब से मैंने नौकरी शुरू की तब से मैंने इन्वेस्टमेंट शुरू कर दिया था, क्योंकि स्टॉक मार्केट में मेरे को दिलचस्पी पहले दिन से था, मगर शुरुआत मेरी म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में नहीं हुई, मेरी शुरुआत हुई थी बैंकिंग इंडस्ट्री में।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा।
तो करीबन 20 साल बैंकिंग इंडस्ट्री में गुजरने के बाद ही मैंने म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में शामिल हुआ और यहाँ पे 15 साल हो गए। तो 35 साल की एक्सपीरियंस में पहले 20 साल बैंकिंग में था, मगर फिर भी इन्वेस्टमेंट में मेरे को दिलचस्पी थी, तो इन्वेस्टमेंट तो मैंने पहले ही दिन से शुरू किया था, जबकि मेरी पहली तनख्वाह से।
अच्छा, तो जब आप कहते हैं कि आपका सफ़र बैंकिंग इंडस्ट्री से शुरू हुआ, आपने अपनी पहली तनख्वाह से इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर दी, तो मैं ऐसा समझ रही हूँ कि इन्वेस्टमेंट के साथ आपका नाता पहले से ही था। निवेश शब्द से आप कब रूबरू हुए? ये शब्द आपकी ज़िंदगी में कब आया? क्या पढ़ाई करते वक्त आया या आपने किसी को देखा या आपके परिवार में ही इन्वेस्टमेंट का एक ट्रेंड पहले से ही था?
हाँ, मेरे परिवार में ही पहले से था, क्योंकि मेरे नाना जी मद्रास स्टॉक एक्सचेंज के प्रेसिडेंट थे।
हम्म। अच्छा अच्छा।
और मेरे मामा जी भी उनके बाद प्रेसिडेंट बने, तो घर में स्टॉक मार्केट का माहौल तो चल ही रहा था और बातचीत भी होती थी स्टॉक की, और ये स्टॉक इतना बड़ा ये हुआ, तो घर में जो बातचीत हो रही थी स्टॉक मार्केट के बारे में, इसलिए निवेश का जो शब्द है, मैं कहूंगा कि ऑनेस्टली मैं एक बात कहूं कि, कि स्टॉक मार्केट के संबंधित जो थे निवेश जो कहते हैं ना, वो बाद में ही आया। पहले वो एक्चुअली एक स्पेकुलेटिव कि पैसा बन सकता है स्टॉक्स से, वही सोच पहले आई थी। फिर उसको इस्तेमाल करके निवेश के तौर पर अपने गोल्स के लिए इस्तेमाल करना, वो सब बाद में ही आए सोच। पहले ये था कि अच्छा यहाँ जाके करने से बहुत लाभ मिल सकता है, पैसा मिल सकता है, वही मेरी इनिशियल सोच थी।
ये कह सकती हूँ कि लगभग 35 साल से आप इन्वेस्टर हैं कि ये नहीं सही होगा कि 15 साल से इन्वेस्टर हैं?
मैं कहूंगा कि 35 साल से मैं इन्वेस्टर हूं, मगर जैसे आपने पूछा, मैंने 45 साल से मेरे को इन्वेस्टमेंट में इंटरेस्ट है, मगर निवेश की बात मैंने 35 साल पहले करी।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
इससे पहले मैंने जैसे कहा कि 5-10 साल मेरे घर में माहौल था स्टॉक मार्केट का, तो उसके बारे में तो सोचती, मन अपना खुद का पैसा नहीं था जाके कुछ करने के लिए।
हाँ हाँ। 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 अच्छा, पहली तनख्वाह आपकी कितनी थी?
2200 रुपए। <laughs>
2200 रुपए। तो इसमें से कितना बचाते थे, कितना निवेश करते थे आप?
हाँ, मैं तो उन दिनों क्या कहूँ, कुछ 100-200 की बात कर रहा था।
अच्छा। <laughs> तो हाँ हाँ।
Because यंग यंग था ना, तो खर्चा ज्यादा थी और <laughs> सेविंग्स कम थी।
अच्छा। अच्छा, तो उस वक्त आपने अपने लिए क्या लक्ष्यों की एक लिस्ट बनाई थी, गोल्स की कोई लिस्ट बनी थी जो पूरी करनी थी या और टिक ऑफ हो गई है अभी, पूरी भी हो गई है, क्या क्या किया है?
देखिए, पहली चीज ये थी कि जो पहला मैंने इन्वेस्टमेंट किया ना, उस समय पे गोल या कुछ प्लान नहीं था।
हम्म।
बस यही था कि इनकम से कुछ अच्छा एक इन्फ्लेशन बीटिंग जो एक इक्विटी मार्केट है उसमें निवेश करना है। गोल बेस्ड नहीं था।
हाँ।
गोल्स और फाइनेंशियल प्लानिंग ये कुछ मैं कहूंगा कि 5-6 साल के बाद ही शुरू हुआ। सो समझिए कि गोल प्लानिंग मैंने 30 साल पहले करी, और वहां से आप देखें तो मेरी पहली ख्वाहिश थी कि मैं एक सोनी म्यूजिक सिस्टम खरीदूं।
अच्छा।
और मेरा पहला इन्वेस्टमेंट मैंने लिक्विडेट किया, तब मेरी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू वो सोनी म्यूजिक सिस्टम के इक्वल में आ गई और उसका उसका दाम था छह हजार तीन सौ रुपए।
हाँ। ओ ओहो हो, ओके।
<laughs>
<laughs> ये तो आपकी सैलरी से ज़्यादा ही था। <laughs>
हाँ, नहीं मगर तीन महीने की सैलरी, मैंने मैं जैसे मैंने कह रहा था कि सौ दो सौ इकट्ठा करके मेरे को करीबन ढाई साल लगे उसको खरीदने में।
हाँ। हम्म। अरे बाप रे। लेकिन देखिए अच्छी बात यह है कि आपने निवेश का रास्ता चुना और अपने पहले लक्ष्य को आपने अचीव किया। आपकी इन्वेस्टमेंट जर्नी में सर कोई गलत फैसले भी लिए आपने जो आपको लगा कि नहीं यहाँ निवेश गलत हो गया है, थोड़ा आ, आ, इसको सुधारना चाहिए, या कहीं पर निवेश गलत करके आप पछताए हो?
हाँ बिल्कुल, वो एक लंबा समय था जहाँ पे एक स्टॉक मार्केट में आईपीओ का बूम था नाइन्टीज में।
हम्म हम्म। ओ अच्छा, हाँ हाँ।
तो उस आईपीओ के बूम में हर आईपीओ के लिए सब्सक्राइब करना और उसके बाद जब वो स्टॉक आ, आ जाता है तो इनिशियली जो राइज होती थी IPO, post IPO bump up, उसमें मैंने बेचा नहीं उसको।
हाँ। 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 अच्छा।
तो मैंने समझा कि ये सब अच्छी कंपनियां हैं और उसको रखा और लॉस में चली गई। फिर भी वो क्या होता है ना, एक सीख जो मेरे बाद में आई थी कि संक कॉस्ट, यानी जिस दाम पे आप खरीद रहे हो वो संक कॉस्ट है, उसको भूलना चाहिए और अगर उस पैसे को हम लिक्विडेट करके फ्रेश इन्वेस्टमेंट अच्छा कर सकते हैं तो करना चाहिए। तो ये लेसन मुझे आए, तो गलती में मैंने क्या किया, वो सबको मैंने अपने कबर्ड में बंद करके रखा, क्योंकि जब तक कि वो अपनी पार वैल्यू पे वापस नहीं आई मेरे को बेचने का मन नहीं आया, मगर वो बहुत गलत थी।
अच्छा। ओ। हाँ।
और ये इन्वेस्टर्स के लिए मैं सलाह दूंगा कि ऐसा मत सोचिए।
हाँ। हाँ।
मेरी वही गलती थी कि एक ना एक दिन ये शेयर अपने पुराने दाम पर आ जाएगा, तब तक मैंने लॉस रिकॉग्नाइज नहीं किया।
हाँ।
तो रिकॉग्नाइज लॉस करना, क्योंकि उस लॉस को बुक करने के बाद कुछ कैश हाथ में आएगा, उसका अगर सही इस्तेमाल किया तो हम वो पुराने लॉस को कवर करके ज्यादा प्रॉफिट आगे कमा सकते हैं।
ओ। हम्म। हाँ।
तो गलती ये थी कि जैसे फाइनेंशियल टेक्स्ट बुक में सीखा जाता है कि संक कॉस्ट को इग्नोर करो, यानी एक दाम पे खरीद लिया, वो जिस दाम पे आपने खरीदा उसको भूल जाइए और ये सोचिए कि आज मैंने वो स्टॉक को बेचा, भले ही वो लॉस में हो, अगर मैं उसके निवेश सही तरह से कर सकता हूं तो क्या लाभ मिल सकता है, वो अपॉर्चुनिटी प्रॉफिट हाथ में रखनी चाहिए। तो ये मेरी बिगेस्ट लेसन थी स्टॉक मार्केट में।
हम्म।
बहुत ही इंटरेस्टिंग डिस्कशन कविता आपने किया वहां पर सुनील जी के साथ और काफी कुछ सीखने को भी मिला है वहां से।
बिल्कुल।
बिल्कुल, चलिए स्वदेश आवर में वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। आगे आपको मिलवाएंगे आज के Swadesh Hero से।
बिल्कुल, और ख़ास बातचीत दिल्ली के उप मुख्यमंत्री से और जानेंगे बिजनेस ब्लास्टर्स जो ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है उसके बारे में।